अगर हम लोग बात करते हैं पुराने लेक्चर की, तो वहाँ पे हमने बात की थी कि भाई क्यों tariff क्या होता है, हमने इसको बात को समझा था। मैंने आपको बताया था कि सारे के सारे जितने भी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हैं, चाहे वो कन्वेंशनल हो या नॉन कन्वेंशनल, सब के सब आपको सर्विस तो दे रहे हैं, पर उसके बदले में कुछ चार्ज आपसे आ, ले रहे हैं, या कह सकते हैं कुछ रेट आपसे चार्ज कर रहे हैं, और वो जो है उसी को हम लोग tariff कहते हैं। मैंने ये भी बताया था कि tariff केवल इलेक्ट्रिकली तक सीमित नहीं है, टेलीकम्युनिकेशन में भी ये कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया जाता है। देन उसके बाद हमने देखा था कि ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, यानी कि अगर मैं तुमसे कहूँ कि आपका जो जो भी आपका पावर प्लांट है उससे आप जो बिजली दे रहे हो उसके लिए आपको एक tariff प्लान सेट करना है, तो वो जो tariff प्लान जो तुम सेट करोगे वो किस तरीके से होना चाहिए, उसके अंदर क्या क्या ऑब्जेक्टिव कवर होने चाहिए, तो वो मैंने यहाँ पे डिस्कस करा था। देन इसके बाद मैंने आपको बताया था सिंपल tariff क्या होता है, जिसके अंदर बिल्कुल एक यूनिट के पैसे फिक्स थे और हमने यहाँ पे किसी भी तरीके के कंज्यूमर में भेदभाव नहीं किया था। पर यहाँ पे एक दिक्कत भी थी कि हमने कोई डिस्काउंट भी नहीं दे रहे थे जो ज़्यादा क्वांटिटी का पावर को कंज्यूम कर रहा था। दूसरा हमने बात की थी फ्लैट रेट की। इसने simple rate tariff जो था उसको सॉल्व करा प्रॉब्लम को by dividing the load into different categories, और हमने क्या करा, कैटेगरी वाइज उनके चार्जेस हमने मार्क कर दिए। लेकिन अगेन इसके अंदर भी हमने ये नहीं कंज्यूम करा कि भाई किसी भी तरीके का हम कुछ खास डिस्काउंट नहीं दे रहे थे सिंगल कैटेगरी के अंदर, यानी कि एक कैटेगरी के अंदर रेट फिक्स थे, ठीक। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हमने ब्लॉक रेट लेके आए। ब्लॉक रेट काफ़ी अच्छा सिस्टम था, इसके अंदर हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया था, यानी कि जैसे जैसे ब्लॉक्स आप ज़्यादा यूज़ करेंगे वैसे वैसे आपका जो बिजली का बिल है उसको अलग अलग रेट पे हम चार्ज कर रहे थे। यानी कि फर्स्ट ब्लॉक में सबसे ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, उसका जैसे ही तुम सेकंड ब्लॉक में जाओगे तो अब तुम्हारा बिल रिड्यूस होता जा रहा था। साथ ही साथ आपको याद होगा मैंने कंपेयर करके दिखाया था कि सेम नंबर ऑफ यूनिट अगर आपने कंज्यूम करते हो तो सिंपल tariff का बहुत ज़्यादा बिल आएगा, फ्लैट का कम आएगा और ब्लॉक रेट का सबसे कम आया था। ये चीज़ मैंने आपको कह सकते हो मैथमेटिकली कैलकुलेट करके दिखाई थी, ठीक है। नाउ आज इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे और चीज़ों के बारे में, यानी कि समझते हैं जो भी अब तक हमने सीखा है इसको आगे लेके चलते हैं। तो हमने सिंपल tariff समझा, हमने फ्लैट रेट समझा, हमने ब्लॉक रेट समझा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने लास्ट लेक्चर के अंदर समझ ली थी। नाउ इन सारी चीज़ों को अगर हम ध्यान से देखें तो ये सारे के सारे जो tariff थे ये रनिंग चार्जेस पे काम कर रहे थे। रनिंग चार्जेस का मतलब क्या हुआ कि number of unit consumed by the customer या कह सकते हो कंज्यूमर, यानी कि ये जो तीनों सिस्टम हमने डिस्कस करे tariff के, ये पूरे के पूरे इस बात पे बेस्ड थे कि कितना कंज्यूमर चार्जेस, कितना कंज्यूमर इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कर रहा है, नंबर ऑफ यूनिट कितनी वो यूज़ कर रहा है, इसके ऊपर पूरा का पूरा मैटर डिपेंड था। लेकिन अगर कंज्यूमर की बात कर लेते हैं, कंज्यूमर का जो लोड होता है अगर उसको जरा देखेंगे पावर कंजम्पशन कर्व कैसा होता है, तो हमें कुछ इस तरीके का कंज्यूमर का पावर कंजम्पशन कर्व देखने को मिलेगा, जहां पे हम देख सकते हैं कि कभी लोड बेस लोड के आसपास रहेगा नॉर्मल, और कभी-कभी हमें पीक्स देखने को मिलेंगी। देखो यहाँ पे देख सकते हो कभी-कभी आपको इस तरीके की पीक्स देखने को मिलेंगी, ठीक है, और कभी-कभी ये बेस लोड यानी कि एवरेज लोडिंग के पास होगा, ठीक है। तो बात समझ में आ रही है। तो यानी कि क्या हुआ कि कंज्यूमर तो कभी-कभी तो बहुत हैवी लोडिंग होगी और कभी-कभी हमारी नॉर्मल लोडिंग होगी। नाउ अगर हम अपना एक पावर प्लांट तुम कहीं पे सेटल कर रहे हो, यानी कि पावर जनरेशन यूनिट कहीं लगा रहे हो, तो उसका जो डिज़ाइन होगा पावर प्लांट सिस्टम का या पावर यूनिट जो भी तुम सेटअप कर रहे हो, वो इस बात पे उसका जो साइज़ होगा पावर प्लांट का जो हम सेटअप कर रहे हैं इस पर्टिकुलर टाइप के लोड प्रोफाइल के लिए, वो डिपेंड करेगा मैक्सिमम डिमांड पे। देखो होता क्या है यार, बेस लोड पे कोई भी जनरेशन चल जाएगा, लेकिन बात होती है ये जो पीक्स देख रहे हो, देखो मैं यहाँ पे इसको कलर से थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ आपको ताकि आ, देख पाओ आप क्लियर करके। So these are the peaks, ये है हमारी मैक्सिमम डिमांड। समझ में आ रही बात ये? तो अब इन पीक्स को कैसे टैकल करेगा तुम्हारा सिस्टम, यहाँ पे आ जाता है साइज ऑफ पावर प्लांट का बड़ा ही स्मॉल, बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर। समझ में आ रही बात ये? तो यानी कि जब तुम पावर प्लांट डिजाइन कर रहे हो, ठीक है, डिजाइन करते समय तुम्हारा पावर प्लांट का साइज क्या रखोगे, तो उसका साइज जो है वो मैक्सिमम डिमांड पे काफ़ी हद तक डिपेंड, डिपेंड कर जाता है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रही बात ये ना? मैक्सिमम डिमांड, इसलिए हमें कंज्यूमर की मैक्सिमम डिमांड जानना ज़रूरी है, यानी कि वो दिन के किसी भी समय पे हो, पर एक कंज्यूमर तुम्हारा मैक्सिमम डिमांड कितनी मांग रहा है, या कह सकते हैं अगर एक कॉलोनी है, एक पूरी सिटी है, तो उसकी मैक्सिमम डिमांड कितनी आ सकती है आपके पास किसी भी समय में दिन के, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है और इसी की बेसिस पे हम लोग अपना पावर प्लांट सेटअप करेंगे। समझ में आ रही बात ये ना? अगर हम मैक्सिमम डिमांड की बात कर लेते हैं तो इसकी तो कहीं बात ही नहीं हुई यार। जो हमने सिंपल tariff, फ्लैट tariff और block rate tariff देखे, कहीं पर भी मैक्सिमम डिमांड की तो यार हमने कोई बात ही नहीं करी। तो यहाँ से जो प्रॉब्लम थी, यहाँ इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज ये लेक्चर मैंने डिज़ाइन करा है और इस लेक्चर का नाम है two and three part tariff, यानी कि हम बात करेंगे पांचवें और चौथे और पांचवें नंबर के tariff प्लान की, यानी कि two and three part tariff, और देखेंगे कि कैसे ये प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम 2 part tariff की बात करें, 2 part tariff में क्या करा हम लोगों ने, जो भी हमारा इलेक्ट्रिसिटी का बिल था उसे दो पार्ट्स में तोड़ दिया, एक था फिक्स चार्जेस और एक था रनिंग चार्जेस। यानी कि अभी तक हमने जो तीन बिल देखे आए थे ना, सिंपल, फ्लैट एंड ब्लॉक, उनके अंदर हम लोगों ने क्या करा था कि जो हमारा बिल था वो प्योरली हमारा किस पे सिस्टम पे बेस्ड था, प्योरली हमारा रनिंग चार्जेस पे बेस्ड था। लेकिन अब जब हमने 2 part tariff system जो लेके आए, इसके अंदर हमने एक एडिशनल फिक्स्ड चार्जेस भी इंक्लूड कर दिए। बात समझ में आ रही है? तो ये एक कह सकते हो कि एक अलग सा फीचर हमने डाला था इस बिल के अंदर। ना ये जो फिक्स चार्जेस हैं, it depends on the maximum demand of customer या कंज्यूमर, यानी कि मैक्सिमम डिमांड। देखो यहाँ पे हम मैक्सिमम डिमांड को पिक्चर में ले आए, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। यानी कि एक तरीके से हम कह सकते हैं कि हम एक चेक भी लगा रहे हैं लोगों के ऊपर इस बिल के थ्रू, और हमें पता भी चल रहा है कि मैक्सिमम डिमांड कितनी हो सकती है। ठीक है, क्लियर हो रहा है। तो मैक्सिमम डिमांड किसी भी कंज्यूमर की कितनी होगी ये हम लोग डालते हैं इस 2 part tariff में। और दूसरा होते हैं running charges, and it depends on the number of unit consumed by the consumer. यानी कि अब जो आपका बिल आएगा वो दो बातों पर डिपेंड करेगा, एक तो मैक्सिमम डिमांड तुम कितनी मांग रहे हो और दूसरा नंबर ऑफ यूनिट कितनी कंज्यूम कर रहे हो। देखो हो क्या रहा है, इसको जरा दोबारा समझ लेते हैं एक बार कि भाई देखो हो क्या रहा है कि तुम्हें अगर पावर प्लांट, अगर हमें पावर प्लांट, हमें पावर प्लांट डिजाइन करना है, ठीक है, तो अगर मैक्सिमम डिमांड, मैक्सिमम डिमांड ज़्यादा होगी तो हमें बड़ा साइज रखना पड़ेगा भाई, पावर प्लांट का साइज जो होगा वो भी हमें लार्ज लेना पड़ेगा ना। ये जो बड़ा पावर प्लांट का साइज ले रहा हो, इसके पैसे कौन भरेगा भाई?
समझ में आ रही बात है? तो जो तुम इतना बड़ा पावर प्लांट लगाओगे बिकॉज ऑफ मैक्सिमम, अब तुम बड़ा साइज पावर प्लांट का लगा क्यों रहे हो? तो हम जो साइज पावर प्लांट का अपना बड़ा कर रहे हैं वो बिकॉज ऑफ मैक्सिमम डिमांड की भाई मैक्सिमम डिमांड बहुत ज़्यादा है, और मैक्सिमम डिमांड किसकी ज़्यादा है? कंज्यूमर की ज़्यादा है। तो कंज्यूमर की मैक्सिमम डिमांड क्योंकि ज़्यादा है तो इसकी वजह से तुम्हें बड़ा साइज़ का पावर प्लांट सेटअप करना पड़ेगा। तो ये जो एक्स्ट्रा चार्ज है भाई, बड़ा पावर प्लांट अगर लगाओगे तो उसके पैसे कौन भरेगा? उसके पैसे भी तो कंज्यूमर ही भरेगा। बात समझ में आ रही? तो अगर आप मैक्सिमम डिमांड कंज्यूमर की है तो पैसे भी कंज्यूमर भरेगा। तो इसी को यानी कि जो हम एक्स्ट्रा बड़ा पावर प्लांट जो सेटअप कर रहे हैं because of maximum demand of consumer, तो जो साइज़ के जो पैसे खर्च होंगे बड़ा पावर प्लांट सेटअप करने के, वो हमें इंक्लूड करने पड़ेंगे बिल में, और वो इंक्लूड करता है हमारा 2 पार्ट tariff. तो वो कहाँ से? फिक्स्ड चार्जेस के थ्रू। क्लियर हो गया यहाँ पे, समझ में आ गई होगी बात ये। तो अब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा 2 पार्ट tariff को लेके, ठीक है। नाउ मैथमेटिकली देख लेते हैं, तो टोटल चार्जेस यानी कि जो तुम्हारा बिल आएगा वो फिक्स्ड प्लस रनिंग चार्जेस का होगा। नाउ यहाँ पे फिक्स्ड चार्जेस को हम एक B dot B into kilowatt कह सकते हैं, और ये कह सकते हैं सी इंटू किलोवाट आवर। समझ में आ रही बात ये? तो ये क्या है, बी क्या है बेसिकली, बी तुम्हारा एक ये हमने कांस्टेंट ले लिए हैं, ये एक पर्टिकुलर टर्म है, कांस्टेंट हो गया, यानी कि इतना फॉर एग्जांपल सर्टेन किलोवाट का है तो बी वो हो जाएगा, और running charges certain per unit charges तुम्हारे जो आएंगे वो तुमने जो खर्च कर रहे होगे, सर्टेन यूनिट जो कंज्यूम कर रहे होगे वो सी में आ जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ गई बात ये? तो यहाँ पे टी इक्वल टू हम लिख सकते हैं, यानी टोटल चार्जेस तुम्हारे आएंगे वो बी इंटू किलोवाट, यानी कि डैश किलोवाट का जो तुम्हारा मैक्सिमम डिमांड है और डैश किलोवाट आवर यूनिट जो तुम कंज्यूम कर रहे हो, इनको मिला के बिल बनेगा। तो डैश की जगह हमने बी और सी ले लिया है। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो यहाँ पे एक हो गया ये पार्ट वन जो मैक्सिमम डिमांड तुम्हारे पे डिपेंड करेगा, और दूसरा हो गया पार्ट टू, ठीक है। अब ये दो पार्ट टू हो गए, एंड दिस विल, इसीलिए इसका नाम, ये जो सिस्टम है इसका नाम 2 पार्ट tariff पड़ा। नाउ यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि सर फिक्स्ड चार्जेस क्यों कह रहे हैं मैक्सिमम डिमांड को? तो देखो अगर मान के चलते हैं भाई आपके घर में दो एसी लगे हुए हैं, ठीक है, तुम्हारे घर में दो एसी लगे हुए हैं, सर्टेन सॉकेट्स हैं, सर्टेन नंबर ऑफ फैंस हैं, पांच लोग रह रहे हैं, तो इन सबको मिला के किसी भी समय पूरे दिन के जो तुम्हारी मैक्सिमम डिमांड जा सकती है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, यानी कि सब के सब अगर ऑन कर लोगे तो ये तुम्हारी मैक्सिमम डिमांड हो गई। तो मैक्सिमम डिमांड जो होगी तुम्हारी, अगर सारे दोनों के दोनों एसी ऑन है, सारे कमरों की लाइटें ऑन है और सबके सब लोग रह रहे हैं, पंखा चला रहे हैं, फ्रिज चल रहा है, सब कुछ चल रहा है एक समय पे, तो ये हो गई तुम्हारी मैक्सिमम डिमांड। क्लियर हो गया यहाँ पे ना? ये जो मैक्सिमम डिमांड है हमेशा या तो लोड तुम्हारे घर का इस मैक्सिमम डिमांड के आसपास रहेगा या इससे कम रहेगा। तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो गई कि it is a fixed charge, यानी कि फिक्स्ड चार्ज इसका नाम क्यों दिया गया, क्योंकि मैक्सिमम डिमांड तुम्हारी फिक्स हो गई। तुम्हारे घर की किसी भी मोमेंट ऑफ टाइम पे जो मैक्सिमम डिमांड हो सकती है वो तो फिक्स कर दी ना हमने, क्योंकि हमने ये मान लिया मैक्सिमम डिमांड का मतलब ये है कि जब सब कुछ सारे बटन ऑन है तुम्हारे घर के, उस समय तुम्हारा कितना डिमांड है, यानी कितनी पावर क्यों डिमांड कर रहे हो तुम सिस्टम से, so it is your maximum. अब क्योंकि ये तो फिक्स हो गई ना, क्योंकि इससे ज़्यादा तो तुम मांग ही नहीं सकते, हमेशा इससे कम ही मांगोगे, तो यानी कि इसके बेसिस पे हम लोग एक फिक्स चार्जेस डिसाइड कर लेते हैं। डेट्स वाई जो मैक्सिमम डिमांड ऑफ कंज्यूमर है इसको एक फिक्स्ड चार्ज की कैटेगरी में रखा गया है, जबकि नंबर ऑफ यूनिट कंज्यूम्ड ये वेरिएबल है। भाई आज दिन का टाइम है तो लाइटें बंद है, पंखा चल रहा है, सर्दियां होंगी तो पंखे भी बंद हो जाएंगे, केवल लाइटें चलेंगी, तो it is a variable quantity, इसीलिए इसे रनिंग चार्जेस के अंडर में डाला गया। तो fix charge is a constant quantity, ये एक तुम्हारी कांस्टेंट टर्म होगी जब तक कि तुम अपने अंदर का इंटीरियर चेंज नहीं करते हो, एक तीसरा एसी नहीं लगा लेते हो या बल्ब दूसरे एक्स्ट्रा बल्ब नहीं ऐड कर लेते हो, तब तक ये फिक्स हो गया। Running charges it is a variable quantity, तो ये वेरिएबल रहेगा, यानी कि ये एक तरीके की एक्टिव रहेगी and this one is your passive, ये तुम्हारी पैसिव की तरह वर्क करेगी। समझ में आ रही बात? ये बहुत ही गहराई में जाके हम लोग समझ रहे हैं 2 part tariff को, ठीक है। इतना आपको ना बुक्स में मिलेगा ना नेट पे आपको इजीली अवेलेबल है। ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में रिसर्च करने के बाद मैंने निकाल के आपके सामने रखी हैं। आई होप आपको पसंद आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा किस तरीके से काम होता है, 2 part tariff कैसे यहाँ तक पहुँचे। देखो यार बहुत सिंपल है, अगर मैं केवल टू पार्ट बताता, सिंपल पार्ट बताता, टू, अ, फ्लैट tariff बताता, बहुत आराम से मेरा लेक्चर एक ही पार्ट में खत्म हो जाता। लेकिन मेरे को पिक्चर बनाने में मज़ा आता है, एक, एक स्टोरी होनी चाहिए कि कैसे यहाँ तक आए, तो उसके लिए इतना रिसर्च करनी पड़ती है। तो आई होप आपको मेरे एफर्ट पसंद आ रहे होंगे, किस तरीके से हम लोग देखो हर चीज़ जुड़-, जुड़ी हुई है। सिंपल से फ्लैट क्यों है, फ्लैट से ब्लॉक क्यों है, ब्लॉक से टू पार्ट पे क्यों है, इसके पीछे एक रीज़न है और वो आपके सामने मैंने यहाँ तक बताया। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। आई होप जी समझ में आ गई होगी। नाउ अब इस ये जो तुम टू पार्ट लेके आए, इसके इसका कस्टमर पे क्या असर पड़ेगा यार, जो कंज्यूमर है उनके ऊपर क्या असर पड़ा उसको जरूर देखते हैं, क्योंकि हमने सिंपल टू फ्लैट और ब्लॉक में तीनों में ही देखा था कि बिल पे क्या असर पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेट तो पैसा है ना, तो बिल पे असर क्या पड़ा वो देखा था। अब इसका देखते हैं असर। तो एक केस ले लेते हैं कि मान के चलते हैं हमारा जो बंदा है कंज्यूमर जो है वो सर्टेन यूनिट कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। तो जो तुम्हारा बिल आएगा वो fix charge plus energy unit consumed आएगा, ठीक है। अब फिक्स चार्ज के मान के चलते हैं ये बेस्ड है आपके, क्योंकि ये आपके मैक्सिमम डिमांड पे बेस्ड है, तो ये तो फिक्स है, क्योंकि तुम्हारे घर की जो मैक्सिमम डिमांड है वो हमें पता रहेगी। तो मान के चलते हैं तीस रुपये हमने फिक्स कर दिया आपकी मैक्सिमम डिमांड के बेसिस पे। अब तुमने दिन भर जितनी भी एनर्जी कंज्यूम करी उसके हिसाब से तुम्हारे बने सौ रुपये। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो जो तुम्हारा बिल आएगा लगभग लगभग वो निकल के आएगा एक सौ तीस रुपये का। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो वन थर्टी रुपीज़ का आपका बिल आ गया, ठीक है। नाउ अब जरा सेकंड केस देखते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग केस है कि कंज्यूमर जो है वो क्या गया, आउट ऑफ स्टेशन गया हुआ, हम एक महीने के लिए अब मैं इलाहाबाद जा रहा हूँ या हो सकता है दिल्ली मुंबई कहीं भी जा रहा हूँ। नाउ ऐसे केस में तुम्हारे घर में मीटर लेकिन लगा हुआ है, अभी बिजली का कनेक्शन तुमने कटवाया नहीं है तब, ठीक है। तो ऐसे केस में जो तुम्हारा बिल आएगा वो fix charge plus energy unit consume. अब एनर्जी तो तुमने कोई कंज्यूम करी नहीं, लेकिन तुम्हारे घर का मैक्सिमम लोड तो है ना, भले ही वो तुम चला नहीं रहे, तुम पूरे महीने नहीं रहे, पर मैक्सिमम लोड तो आपके घर का कांस्टेंट रहेगा जिसकी बेसिस पर आपने मीटर लगवाया था, और वो आएगा तुम्हारा तीस रुपये का। समझ में आ रही बात ये। तो अब जो तुम्हारा बिल आएगा यहाँ पे, अब जो बिल निकल के आएगा this one is equal to thirty rupees, लेकिन ये तीस रुपये ये तुम्हें पे करने पड़ेंगे। And this is the we can say that कह सकते हो रॉन्ग थिंग जो कि कंज्यूमर के साथ होगी, यानी कंज्यूमर है नहीं, घर में नहीं है, पर उसे बिजली का बिल फिर भी आएगा अगर उसने कनेक्शन नहीं कटवाया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसके घर में जो मीटर लगा है उसका एक फिक्स्ड चार्ज मैक्सिमम डिमांड के बेसिस पे, वो आपको पे करना ही पड़ेगा। समझ में आ रहा है? सो ये कह सकते हैं कि ये एक थोड़ा सा जाती हो गई कंज्यूमर के साथ कि भाई उसको ये चीज़ उसके साथ गलत होगी। समझ में आ रही बात है? आई होप समझ में आ गया होगा। नाउ अगर हम बात कर लेते हैं अब इस सिस्टम की और क्या क्या फीचर्स हैं उनको देख लेते हैं। एक प्रॉब्लम ये समझ में आ गई कि ये जो तुमने जो 2 पार्ट tariff लेके आए इसने कंज्यूमर कैसे अफेक्ट करा। नाउ अगर हम इस पूरे सिस्टम को एक लाइन में कंसाइज करें तो हमने इसके अंदर क्या करा, हमने फिक्स चार्जेस रिकवर करे इरेस्पेक्टिव ऑफ एनर्जी कंज्यूम्ड। अब ये जो फिक्स चार्ज तुमने कंज्यूम कर लिए, जो चार्ज कर लिए फिक्स्ड, ये यूटिलिटीज़ के लिए एडवांटेज था। क्यों? क्योंकि इससे पहले के जो सिस्टम थे उनके अंदर यहाँ पे हम जो पावर प्लांट, बड़े साइज़ का पावर प्लांट लगा रहे थे उसके पैसे यूटिलिटीज़ को भरने पड़ रहे थे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे कुछ था ही नहीं, रनिंग चार्जेस पे बेस्ड था सिस्टम पूरा, और डिस्काउंट हम दे रहे थे कंज्यूमर को, लेकिन कंज्यूमर की वजह से ही तो हमें बड़ा प्लांट लगाना पड़ रहा है, तो उसके पैसे यूटिलिटी भर रही थी। लेकिन अब 2 पार्ट सिस्टम के आने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, ठीक है। लेकिन अभी भी एक प्रॉब्लम थी irrespective of energy consumed. Now ये जो सेकंड पार्ट था ये पार्ट डिसएडवांटेज था कंज्यूमर के लिए। तो ये जो सिस्टम बनाया गया एडवांटेजेस था यूटिलिटीज़ के लिए, लेकिन disadvantages थे कंज्यूमर के लिए। समझ में आ रही बात ये? क्यों? क्योंकि इरेस्पेक्टिव ऑफ एनर्जी कंज्यूम्ड, यानी कि तुम एनर्जी कंज्यूम करो या मत करो, बिल तुम्हें देना पड़ेगा on the basis of maximum demand, और we can say that fixed charges. Clear हो रहा है यहाँ पे? अच्छा, एक चीज़ और, एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, bill equal to fixed cost plus running cost. Now ये जो फिक्स कॉस्ट थी ये कैसे डिसाइड होगी, यानी कि अगर मान के चलते हैं मैं रह रहा हूँ इस घर में तो कैसे डिसाइड होगी, तो ये डिसाइड की जा रही थी मैक्सिमम डिमांड बाई कंज्यूमर की, कंज्यूमर की मैक्सिमम डिमांड के बेसिस पे। नाउ अब ये कैसे नापोगे भाई, तो ये जो मैक्सिमम डिमांड होती है ये डिपेंड करती है कितने कमरे हैं, एसी कितने लगे हैं, पंखे कितने लगे हैं, लोग कितने रह रहे हैं। ना यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे खेल हो सकता है, यानी कि जहाँ तुम गए, तुमने जैसे मान लेते हैं तुमने जो मीटर लेने गए उसने कहा भाई आपके घर की मैक्सिमम डिमांड क्या है, तो आपने इंजीनियर या AE JE जो भी आता है, लाइनमैन आया, आपने उसको बताया कि भाई हमारे यहाँ यार एक एसी लगा हुआ है जबकि 3 लगे हैं, और 2 कमरे का मकान है जबकि 4 हैं, और लोग कितने हैं हमारे यहाँ 2 लोग रहते हैं जबकि 6 लोग रहते हैं। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे आपने क्या करा, आपने जो अपनी मैक्सिमम डिमांड बताई वो बहुत ही कम बताई, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे, क्योंकि कोई ऐसा नापने का तरीका तो था नहीं। तो हमने क्या करा, अपने घर की जो मैक्सिमम डिमांड थी बहुत ही कम बताई, और ऐसे केस में उसने कहा ठीक है तो आपकी मैक्सिमम डिमांड तो बहुत कम है तो आपको 10 ही रुपए देने होंगे, जबकि तुम एक्चुअल लाइबल थे 30 या 40 रुपए के। एग्जाम्पल के तौर पर ले रहा हूँ यार, यहाँ पे बहुत सीरियस मत हो जाना, ये मैं जस्ट एग्जाम्पल ले रहा हूँ समझाने के लिए, ठीक है। तो अब तुमने 40 रुपए देने थे, तुमने दिए 10, तो यहाँ पे क्या हो गया, चांसेस ऑफ एरर बहुत ज़्यादा है। यानी कि ये जो सिस्टम था 2 पार्ट सिस्टम, इसकी एक बड़ी खामी ये थी कि फिक्स्ड कॉस्ट तो हमने डाल दी, पर ये कौन ईमानदारी से बताएगा कि हमारी मैक्सिमम डिमांड इतनी है, क्योंकि कोई भी कंज्यूमर अपने पैसे बचाना चाहेगा वो तो यही बताएगा कि हमारे घर में कुछ भी नहीं लगा हुआ है। तो ये कौन डिसाइड करेगा, और ना ही इंजीनियर अंदर जाके सारे घर चेक कर सकता है बिकॉज ऑफ प्राइवेसी। आप ये नहीं कि आप घर के अंदर चले गए सारे, आपने जब तक कि छापा ना मारो, पर इतने सारे घर हैं यार, इतने लोग रह रहे हैं, क्या सब में हम छापे मारेंगे? तो ये एक बहुत ही ज़्यादा एक अनोइंग था और कह सकते हो बहुत बड़ा एरर था, जिसकी वजह से मैक्सिमम डिमांड जो है वो कैलकुलेट गलत होगी। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करा maximum demand tariff ने। तो यहाँ से आता हमारा पांचवा सिस्टम।
टू पार्ट सिस्टम का ही ये एक मॉडिफिकेशन था, similar to two part system. बस हमने करा क्या, हमने जो यहाँ पे फिक्स चार्जेस ले रहे थे जिसके लिए हमें क्या करना था, मैक्सिमम डिमांड की कैलकुलेशन करनी थी, तो ये कैलकुलेशन में तो एरर आ रहा था, इसको सॉल्व करने के लिए हमने लगा दिया एक मैक्सिमम डिमांड मीटर। अब ये जो मीटर है ये हमें किसी फिर इंजीनियर या किसी भी आदमी से पूछने की ज़रूरत नहीं। ये मैक्सिमम डिमांड मीटर जो होगा ये सिंपली तुम्हारा क्या करेगा, ये सिंपली आपका कैलकुलेट करके बता देगा, ये दिन भर चलेगा और ये दिखा देगा कि पूरे दिन में या पूरे महीने में किसी भी टाइम आपकी मैक्सिमम डिमांड कितनी गई। तो जब भी तुम कोई मैक्सिमम फिगर आएगी, जैसे होता नहीं है कि जैसे हम लोग ओलंपिक्स में रिकॉर्ड देखते हैं कि भाई उसने रिकॉर्ड करा, तो मान लें कि चलते हैं एक मिनट में किसी ने रेस कंप्लीट करी, अब किसी ने 0.9 मिनट में अगर रेस कंप्लीट कर दी तो वो अगेन अब जो रिकॉर्ड बन जाएगा 0.9 बन जाएगा, बिल्कुल वैसे ही। तो ये जो मैक्सिमम डिमांड मीटर ये क्या करेगा, ये देखता रहेगा कि भाई तुम्हारे घर का लोड ऐसे चल रहा है, अब इस समय मैक्सिमम डिमांड ये हो गई, ठीक है, अब ऐसे चल रहा है, ऐसे चल रहा है, देन तुम एक बार ये चला गया, अब तुम्हारी मैक्सिमम डिमांड ये हो गई, ठीक है, समझ में आ रही बात ही। आप कितना भी जाओ जब तक इसको क्रॉस नहीं करोगे तो एमडी मैक्सिमम डिमांड जो मीटर है वो हमेशा इस वैल्यू को दिखाता रहेगा। क्लियर हो रहा है, बात समझ में आ रही, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो this is the maximum demand tariff, just an advance version of two part tariff. Clear. तो ये इस ये जो कॉन्सेप्ट था मैक्सिमम डिमांड मीटर, ये इतना इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग था कि इसको आज भी हम लोग अपने स्मार्ट मीटर के अंदर इस्तेमाल करते हैं। इसका नाम होता है एमडीआई, मैक्सिमम डिमांड इंडिकेटर, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये जो मैक्सिमम डिमांड इंडिकेटर होता है ना, ये हमें बताता रहता है, आप देख सकते हो आपके स्मार्ट मीटर में होता है। तो अगर आप किसी भी तरीके का कुछ घोटाला करते हो तो मैक्सिमम डिमांड इंडिकेटर जो है ये उन यूटिलिटीज़ को बता देगा कि आपके घर में कुछ झोल है, यानी कि अगर कभी छापा पड़ता है और आपके घर में अगर बिजली का छापा पड़ता है अगर, तो वहाँ पे एमडीआई देख के पता चल जाएगा कि तुमने जो मैक्सिमम डिमांड जो तुमने बिल ले रखा है, यानी कि इंजीनियर्स को अंदर घर के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है तुम्हारा मीटर देखने के लिए, वो जस्ट तुम्हारे मीटर देख के, मतलब आ, मीटर देख के ही वो बता देंगे कि तुम्हारे घर का लोड कितना है मैक्सिमम। समझ में आ रही है। अब वो ये नहीं करेंगे कि घर के अंदर जाके छापा मारें कि देखें कितने लोग हैं, कितना एसी लगा हुआ है, ये सब नहीं, उन्हें कोई मतलब नहीं, वो केवल मीटर की रीडिंग देख के ही बता देंगे कि मैक्सिमम डिमांड कितनी हो सकती है, ठीक है, एमडीआई के थ्रू। तो this is the beauty of MDI, यानी कि मैक्सिमम डिमांड इंडिकेटर, ठीक है। और इसका जो इस्तेमाल है ये हम लोग आज भी अपने मीटर्स के अंदर करते हैं। क्लियर हो गया। नाउ अब हम बात चलते हैं 2 part tariff हमने जो भी देखा और मैक्सिमम डिमांड tariff देखा, ये दोनों सिस्टम बहुत अच्छे थे, लेकिन इनके अंदर क्या क्या चीज़ें हमने कवर कर ली। एक तो हमने रनिंग कॉस्ट को कवर करा था, दूसरा हमने करा था जनरेशन जनरेटिंग स्टेशन की साइजिंग कॉस्ट, यानी कि वो फिक्स कॉस्ट जो हम लोग मैक्सिमम डिमांड के बेसिस पे ले रहे थे। टू पार्ट के अंदर हम लोग कैलकुलेट कर रहे थे मैनुअली, मैक्सिमम डिमांड tariff के अंदर इसके लिए हमने एक सेपरेट मीटर लगा दिया था मैक्सिमम डिमांड मीटर करके, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें हम लोग कवर कर रहे थे। ना यहाँ पे एक और ऐसी चीज़ थी जो छूटी हुई थी, उसको समझ लेते हैं। प्रॉब्लम क्या है, तो प्रॉब्लम ये है कि मान के चलते हैं आपने सिस्टम बनाया, पावर प्लांट बनाया, लाइनें बिछाई, टॉवर बिछाए, और इन सब के अगर हम बात करते हैं, यानी कि आपने जो पूरा सेटअप करा है, जो टावर्स लगाए हैं, जो लाइनें बिछाई हुई हैं, इन सब की तो कुछ कॉस्ट होगी ना। तो यहाँ पे एक लैंड की कॉस्ट है, यानी कि जो ज़मीन तुम घेर रहे हो आ, किसी भी सिस्टम की, यानी फॉर एग्जांपल अगर ट्रांसमिशन लाइन जा रही है तो जो टावर जिस ज़मीन पे लगे हुए हैं वहाँ के आपको पैसे भरने पड़ रहे हैं।
लेबर लग रही है क्योंकि भाई मेंटेनेंस है, इसको बिछाने, तार बिछाने के लिए हमें लोग चाहिए, उनको पैसे देने हैं। साथ ही साथ हमें कैपिटल पे इंटरेस्ट भी तो चाहिए, क्योंकि भाई अगर sorry interest on capital means आप हमेशा कोई भी लाइन बिछाने के लिए हम लोग लोन लेंगे। अब लोन अगर तुमने बैंक से लिया है तो उसके ऊपर इंटरेस्ट लेंगे, क्योंकि किसी पास इतना पैसा नहीं है कि वो अपने पैसे से लाइन बिछा सके। तो इसके लिए क्या होता है, बड़ी बड़ी यूटिलिटीज बैंक से लोन उठाती हैं, तो उस जो लोन लिया है तुमने जो लाइनें बिछाने के लिए, उसके ऊपर भी आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। साथ ही साथ डेप्रिसिएशन कॉस्ट, यानी कि क्या होगा, जैसे जैसे समय बीतता जाएगा ये लाइनें खराब होती जाएंगी, तो इसके लिए भी हमें एक्स्ट्रा कॉस्ट पे करनी पड़ती है क्योंकि उन्हें रिप्लेस करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? तो depreciation cost is again a very important term. For example आपने टावर बनाया, अब पाँच साल बाद जाके देखोगे तो टावर की क्वालिटी डिग्रेड हो गई होगी, तो हम कह सकते हैं कि वो डेप्रिशिएट हो गई। जैसे फॉर एग्जांपल मोबाइल लेके निकले आप, आपने दस हज़ार का लिया, दुकान से निकलते ही पाँच हज़ार का रह गया, so it is your depreciation cost, यानी कि वो कॉस्ट जो थी वो एकदम से डिप हो गई। तो ये भी आपको देखना है कि भाई अगर हम उसे बेचते हैं तो उसके पैसे नहीं मिलेंगे, सो जो डिफरेंस है वो हमारा डेप्रिसिएशन कॉस्ट हो गया यहाँ पे। नाउ ये सब सॉल्व करने के लिए हमें Three Part Tariff की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ से पिक्चर में आता है Three Part Tariff सिस्टम। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो here comes the role of three part tariff. ठीक, अभी तक क्लियर हो गया। तो two part and maximum demand tariff के अंदर ये सारी चीजें अच्छाइयां तो थी, पर डेप्रिसिएशन कॉस्ट, कैपिटल कॉस्ट और cost of land, interest on capital, ये सब हम कैलकुलेट, हम ये सब चार्ज नहीं कर रहे थे कंज्यूमर से, जो अगेन यूटिलिटीज़ को अपनी जेब से भरना पड़ रहा था। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने कहा यार टू पार्ट तो सफिशिएंट नहीं है, हमें एक पार्ट और जोड़ना पड़ेगा, और यहाँ से जन्म होता है Three Part Tariff सिस्टम का। आइए इसको समझते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, आगे चलते हैं यार, इसको समझ में आ गया ना। अब Three Part Tariff सिस्टम को समझ लेते हैं। Three Part Tariff में क्या करा हमने कि हमने जो अपना पूरा जो बिजली का बिल था उसको तीन पार्ट्स में तोड़ लिया। ठीक है, तो बिल में हमारे पास A plus B into kilowatt plus C into kilowatt hour, यानी कि जो ए वाला पार्ट लाया ये हमने नई चीज़ लेके आए। इसके अंदर ए में क्या था, ए वाला जो था वो अब फिक्स चार्ज हो गया, बी जो था वो मैक्सिमम डिमांड के बेस पे था, एंड सी जो था वो क्या था, charge based on per unit energy consumed. समझ में आ रही बात ये? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं, अगर इस पूरे पिक्चर को देखें, हमने ए को फिक्स चार्ज बोल दिया यहाँ पे, यानी Three Part Tariff सिस्टम के अंदर। बी जो था वो हमारा फिक्स तो था, पर ये जो बी वाला है ये वेरी कर जाएगा होम टू होम, इसीलिए हम इसे कह सकते हैं सेमी फिक्स्ड। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सेमी फिक्स्ड। नाउ और सी वाला तो रनिंग कॉस्ट है, तो रनिंग बेस्ड है, ये तो वेरिएबल ही है, पूरा वेरिएबल है। समझ में आ रही बात है? नाउ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि सर टू पार्ट सिस्टम के अंदर बी डॉट के डब्ल्यू एक फिक्स चार्ज था, लेकिन थ्री पार्ट में ये सेमी फिक्स्ड आप क्यों कह रहे हो? तो देखो पहले पार्ट के अंदर इसको नाम फिक्स चार्ज दिया गया था, बट अगेन ये कंज्यूमर टू कंज्यूमर वेरी कर जाएगा। ठीक है, बात समझो इसको, मान लेते हैं तीन घर हैं ए बी और सी। ए घर का मैक्सिमम डिमांड जो है वो है, मान के चलते हैं मैक्सिमम डिमांड के अकॉर्डिंग ए का जो आया निकल के वो आया तीस रुपये, बी की मैक्सिमम डिमांड कम है तो बीस रुपये, सी की मैक्सिमम डिमांड बहुत ज़्यादा है तो पचास रुपये। समझ में आ रही बात ये? तो अब इस घर की यानी कि ए वाले घर के लिए ये तीस रुपये तो फिक्स होंगे, लेकिन अगर हम ओवरऑल देखते हैं तीनों घरों को तो it is a variable quantity, तो ये सेमी फिक्स्ड है, मतलब पर्टिकुलर घर के लिए तो ये फिक्स्ड है, लेकिन अगर हम कंज्यूमर टू कंज्यूमर देखें तो इट इज अ वेरिएबल, तो इसलिए मैंने इसको नाम दे दिया सेमी फिक्स्ड। समझ में आ रही बात ये? क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो जो 2 पार्ट tariff के अंदर जो हमने फिक्स्ड चार्ज का नाम दिया था वो एक पर्टिकुलर घर के लिए तो फिक्स्ड है, यानी कि तुम्हारे घर का मैक्सिमम डिमांड क्योंकि फिक्स है तो तुम्हारे घर का मैक्सिमम डिमांड बेसिस पे जो चार्ज है वो भी फिक्स्ड है, लेकिन अगर हम कंज्यूमर टू कंज्यूमर देखें तो it is a variable quantity. Clear हो गया यहाँ पे। जबकि सी की बात कर लेते हैं तो ये चाहे इंडिविजुअल घर देखो चाहे कंज्यूमर टू कंज्यूमर देखो, it is a purely variable quantity, purely variable, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो तीसरा हम लेके आए हैं A, this is a purely fixed quantity, purely fixed, समझ में आ रही बात है, प्योरली फिक्स्ड चार्ज, ठीक। अब ये क्यों कह रहा हूं मैं, तो ये जो तीसरा वाला लेके आए ये हम सब घरों से बराबर चार्ज करेंगे। इस, इसको इस तरीके से कह सकते हो जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जियो का सिम लेने जाते हो तो जियो का जब मार्केट से सिम खरीदते हो तो सिम के पचास रुपये एग्जाम्पल के तौर पे देते हो, तो ये जो पचास रुपये तुम दे रहे हो ना कंपनी का राइट खरीदने का, राइट टू परचेज, यानी कि तुम कंपनी की जो खरीद रहे हो, सिम खरीद रहे हो जियो के, ये तुम्हारे आ गए फिक्स चार्ज के अंदर। समझ में आ रही बात ये? क्लियर हो गया, समझ में आई बात ये? तो अब ये जो तुम्हारे आ गए, this is what we called fixed charge. समझ में आ रही है? तो ये फिक्स चार्ज क्या है, ये उस सर्विस यानी कि अगर तुम रिलायंस से ले रहे हो तो कनेक्शन कराने के जो रुपए देने, यानी कि तुम्हारे मीटर जो तुम्हारे घर में लगा है उसके जो कनेक्शन के रुपए दोगे ना तुम, वो आ जाएगा फिक्स। अब वो सबको देने पड़ेंगे भाई, तीन घर हैं, तीनों का मैक्सिमम डिमांड अलग अलग है और यूनिट रनिंग कॉस्ट भी अलग अलग है, लेकिन तीनों को क्योंकि तीनों ने UPPCL या किसी भी जो भी तुम्हारा ट्रांसमिशन सिस्टम है जहाँ से भी तुम ले रहे हो, जो भी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है तुम्हारा, किसी भी यूटिलिटी से ले रहे हो, चाहे रिलायंस से ले रहे हो, अदानी से ले रहे हो, किसी से भी ले रहे हो, तो <coughs> सॉरी, तो उसके तुम्हें क्या होगा, फिक्स चार्ज देने पड़ेंगे कनेक्शन लेने के कंपनी के लिए। तो this is what we call fix charge. तो दस रुपये फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो दस रुपये ए भी देगा, दस रुपये बी भी देगा, दस रुपये सी भी देगा, तो this is a purely fix charge. इसीलिए ये क्या है, प्योरली फिक्स चार्ज है। आई होप समझ में आ गया होगा यहाँ पे। तो ये जो फिक्स चार्ज है यानी कि जो तुम्हें कंपनी का कनेक्शन लेने के लिए ले रहे हो, इसके अंदर कवर होते हैं तुम्हारे capital cost, labour cost, depreciation cost और भी वगैरह वगैरह, डैश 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 डैश, ये सारी चीज़ें इसके अंदर कवर हो जाएंगी। So this is the importance of fix charge. यानी कि जो प्रॉब्लम थी 2 पार्ट tariff में कि हमने यार उसमें लाइनों के पैसे नहीं लिए, हमने जो लेबर लगी उसके नहीं लिए, हमने जो टावर खड़े करें उसके भी नहीं लिए, तो वो सारे सारे इंक्लूड करके हमने बना दिया अपना फिक्स चार्ज। समझ में आ रही बात ये? तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, it is independent of maximum demand and amount of energy consumed. यानी कि ये जो ए है ये ना तो बी पे डिपेंड करेगा ना ही सी पे, ना तो ये आपके घर की मैक्सिमम डिमांड पे डिपेंड करेगा ना ही एनर्जी कितनी कंज्यूम कर रहे हो। यानी कि तुम जो जियो का सिम खरीद के ला रहे हो, जियो, बी एस एन एल, कोई भी, तो ये जो आप मार्केट से जो सिम खरीद के ला रहे हो ना, सिम इस कंपनी को जो आप तो इसको जियो को मान के चलते हैं, जियो को जो तुम पैसे दे रहे हो ना पचास रुपये एग्जाम्पल के तौर पे, तो ये पचास रुपये इससे कोई मतलब नहीं है कि तुम इसके अंदर कौन सा प्लान चलवाओगे या तुम्हारा मैक्सिमम तुम दिन भर बातें करते हो तो उसके लिए तुम कितने का रिचार्ज कराओगे, उससे कोई मतलब नहीं है। सिम के पैसे तुम्हें देने ही पड़ेंगे कनेक्शन लेने के। समझ में आ रही बात है? तो सर्विस का आपको पैसा देना पड़ेगा। क्लियर? नाउ ये जो है यही tariff सिस्टम हम लोग इंडिया में यूज़ करते हैं, यानी कि इंडिया में जो tariff सिस्टम यूज़ करते हैं वो 3 पार्ट tariff यूज़ करते हैं। देखो कैसे हम लोग क्या करते हैं, जब इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन लेते हैं उसका बिल करते हैं, यानी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन का बिल देते हैं, this is what we called A. उसके बाद हमारे घर के अंदर जो हम वॉशिंग मशीन, टीवी, फ्रिज ये सब यूज़ करते हैं, इसके अकॉर्डिंग हम लोग एक maximum demand, यानी कि कितने वॉट का, लोग कहते नहीं है कितने वॉट, कितने किलो वाट का मीटर लगा हुआ है आपके घर में, तो वो जो कितने किलो वाट का मीटर लगा हुआ है it will decided by the maximum demand. समझ में आ रही है? तो तुम्हारे घर में जो मीटर लगा होगा वो पर्टिकुलर किलो वाट का मीटर होगा, और वो कौन डिसाइड करेगा, वो डिसाइड करेगी तुम्हारी maximum demand. तो ये हो गया तुम्हारा बी डॉट किलो वाट। ठीक है, समझ में आ गया। देन उसके बाद तुम घर के अंदर बिजली जब ली है, कनेक्शन लिया है, तो घर के अंदर पार्टी करोगे, यानी कि जो बिजली कंज्यूम करोगे, तो जो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगी, ठीक है, ये आ जाती है तुम्हारी रनिंग कॉस्ट के अंदर सी डॉट के किलो वाट आवर। समझ में आ रही बात ये? And these all will get together and forms 3 part tariff system. ठीक है, तो तुम्हारा जो बिल आएगा वो A plus B plus C के किलो वाट आवर। समझ में आ रही बात ये? तो इस तरीके से हम लोग ये प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो आई होप आपको लेक्चर आज का पसंद आया होगा। ना यहाँ पर इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर मैंने अभी तक जितना भी कवर किया है, तो हमने पहले जो इससे जस्ट प्रीवियस लेक्चर था फर्स्ट पार्ट ऑफ tariff, वहाँ पे हमने सिंपल, फ्लैट एंड इसको कंज्यूम करा था, क्या नाम है, ब्लॉक वाले को कवर कर लिया था। देन इस पर्टिकुलर पार्ट में हमने थोड़ा सा यूटिलिटी के लिए काम किया। अभी तक जो पहला वाला सिस्टम था जिसके अंदर हमने सिंपल लिया था, उसके अंदर हमने यूटिलिटी को नहीं देखा था, हमने पूरा पूरा कंज्यूमर के लिए काम कर रहे थे, कंज्यूमर को कैसे डिस्काउंट दिया जाए। पर उसके बाद एक बार कंज्यूमर बढ़ गए तो यूटिलिटीज़ को लगा यार कि अब हम अपना भी तो प्रॉफिट निकालना है, तो हमने क्या करा, अब जो, जो मैंने दूसरा पार्ट बनाया यानी कि 2 part 3 part maximum demand, इसके अंदर पूरा का पूरा ये सिस्टम था ये यूटिलिटीज़ के लिए फोकस्ड करा गया। यानी कि अब हमें पता है कि कंज्यूमर हैं और वो बिजली अच्छी खासी कंज्यूम करेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कि भाई हमारा भी तो प्रॉफिट होना चाहिए। तो अब हम कंज्यूमर को एनकरेज इतना नहीं करना चाहते, हमारा काम है कि अपना प्रॉफिट अब निकालना, क्योंकि अब लोग आदी हो चुके हैं पावर से। तो जो पुराने सिस्टम थे वो जब नाइनटीन्स में, नाइनटीन्स में जब बिजली नई नई बनी थी, लोगों तक बांटी गई, तब यूज़ होते थे, क्योंकि उस समय लोग बिजली के हैबिचुअल नहीं थे। लेकिन अब जब लाइट के हैबिचुअल हो गए, कोई सोच ही नहीं सकता बिना लाइट के कुछ भी, तो अब ऐसे केस में हमारा काम था हम प्रॉफिट अर्न करना। क्लियर हो गया? तो इसके लिए हमने ये 3 सिस्टम बनाए। नाउ एक पार्ट और बचा रह गया है, नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम डील करेंगे power factor का क्या, यानी कि अगर कंज्यूमर कोई बुरी क्वालिटी का मशीन यूज़ करता है पुअर power factor की, तो उसको तो कुछ पेनाल्टी देनी चाहिए ना, और इस पेनाल्टी के लिए हम लोग कैसे मेजर करेंगे, इन सब के बारे में बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।